आज हमारा टॉपिक जो है कॉन्सोनन्स इन शार्दा लिपी शार्दा लिपी में वेंजन कैसी लिखी जाते हैं एक साइड में देवनागरे में लिखूंगा पहली देवनागरे और शार्दा लिपी पहले हम स्टाइट करेंगे अज़ा बेल सारे में दोने करेंगे कर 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 पहले हम कर लिखेंगे कर के अब में कर दिखाउंगा को पहले कर को लिखेंगे शारदा लिपी में को को स्ट्रेट लाइन देदी है एस यूजवल दूनु साय से बंद होना चाहिए एक बार फिर लिखेंगे या ऐसे भी लिख सकते हैं लेकिन ये बाद में हैं आपको सीखना है ऐसे भी लिखा होता है मैंस्क्रिप्ट में लेकिन बेटर जो मैंने दिखा दिया ऐसे आप भी सीखेंगे कर फिर दूसरा है कर कर को कैसे हम दिखेंगे एक लाइन और देव नाग वाला पर जो है यह को होता है एक होगे फिर लिकोंगा में एक बार पिर है गर गर में कोई फरक नहीं है गर शार्दालिपी में और इसमें सेम ही है गर में बिलकुल आलमोस सेम है बिलकुल सेम ही है कोई फरक नहीं है गर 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 मैंस्क्रिप्स में आप देखेंगे कभी कभी गर ऐसे भी लिखा जाता है एक ऐसे लिखा होता है वहां पर एक लाइन लंभी और एक लाइन इसे भी लिखा होता है गर किसी किसी जगा पर गर अब इसके बाद नेक्स्ट है गर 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 को जब लिखेंगे इस लाइक दिस गर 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 एसे ने ultimately इंगया है अवर्ण है तिस गर नर अब लास मैं है नर बहुत हो टूट अब अघ कर दो यह पर यह लेड जोटाची लेय डी डाइ yagt ट्रि उनल वे लीग। मैंने पहले भी कहा था कलम से लिखा जाता है तो अधर ट्राइंगुलर ही आएगा कि दूसरे तरीक से भी लिख सकते हैं इसी किसी मैंस्कृट में ऐसे भी लिखा होता है और एक पर रेयर केस में डिर्ट स्ट्रेट और यहां पर एक लाइन छोटी सी एक देंडी लेकिन माइसम तरीक सी एक बाइन तरीक सी एक बाइन छोटी सी एक बाइन पर देंगे गह न अब एक पार सब एक साथ लिखेंगे गह गह कर थोड़ असर कभी कभी यह लाइन जो है थोड़ इसी टेड़ी भी हो जाती है इसमें पॉसिबिल्टी होती है इस्ट्रीट एक खर गह पॉस्ट्रीट लाइन गह और लास में गह में कोई श्यूर रखा नहीं होती है ट्रीट पॉस्ट्री टिए लास में एक लू़ए ट्रीट लाइन जो अग्यान गल्णा तो वता कभी पॉस्ट्रीट रखा नहीं होती है थो पॉस्ट्रीट यह यह वाला ही याद रहो आप यह ही मैंने यह कहा कि कल को किसी मैनिस्कृट में अगर ऐसे भी आएगा जैड़ अलसे रिगार्ड इस नहीं होगा क्योंकि क्लम से लिखते थे जब यहां पर रुकते थे सब्सक्राइब यहां से रुका तो यहां पर यह ऐसे बना होगा इसलिए मैं कहा रहा हूं जब एक लाइन है क्योंकि अभी हम ज़ पढ़ेंगे ज़ जो आगे है ज़ ज़ बी आल्मोस ऐसे यह थोड़ा सा यहां पर है लेकि उसमें दो लाइन से यहां पर इसलिए डिफरेंस लाइन और यहां पर इसलिए ज़ लाइन अगर आप आएसे लिखेंगे देखें कि अपर आप आएसे लिखेंगे देन इस तर वहम आगे दिखेंगे इस तर तो इस शुद बी विद इस अंगल अली राइट? एक वर पड़े हैं इतना काफी है ज़र पड़ने का है पड़ सकते हां याद रख सकते हैं? यह सुदामी है एक नार लोट अगोधि आप है आएस प्रिस म्यादि कि अपसकते हां बड़र है? पिर लिखेंगे हैं चा चर च च च ज फिर रहे जह और फिर है निया इसे को हमने अब स्टड़ी करना है शारदा लिपी में हम इसको कैसे लिखेंगे सबसे पहले मैं लिए लुगा चर को कैसे हम लिखेंगे वेरी इंपोर्टन चर को कुछ अब लिखते हैं इसे लिखेंगे लिखता हूं एक बार एक बार फिर लिखते हैं चर इसे चर मैं एक बार फिर बड़ा लिखता हूं चर श्यू जाए चर्ण वाम सकम तीन बारा प्लिक लीची दिस चर्ण देन चर्ण लाइन चोटी सी लाइन इसी लाइन को ले लीचे इसी लाइन को यहां से लाइए दो जैसा है चर्ण में नीचे एक लाइन होती है चर में हमने जब बताया था वो ऐसी लिखाता हमने चर यह कर में नीचे वाली लाइन नहीं होती है यहां से लानी है बाहर से यहां से लानी है बाहर से, that is the better option छोटी सी लाइन ले दी लाइक दिस चर मैं एक बार फिर बनाता हूं थोड़ा बड़ा लाइन इस चर आप अगर ऐसे भी लिखोगे यह कोई गलत नहीं होगा बराबर ले लेंगे यहां से भी ने भी चर करेक्ट है बर द्यान रखना है नीचे लाइन नहीं होनी चाहिए अगर आप ऐसे बनाएंगे तो यह गलत हो गया यह कर हो गया यह कर है चर में बिलकुल लाइन जो है लाइन नीचे नहीं आनी चाहिए अपको याद रखना है एक बार फिर बता रहा हूं एक छोट सी लाइन देती चाहिए बराबर दोनों होने चाहिए बेटर है इस चोट नाव नेक्स्ट इस जर जर मैं आने बता चुका हूं आपको जर अब हम जर लिखते हैं जर लिखने के लिए बिल्कुल जैसे हमने न बताया था बिल्कुल वाई से ही थोड़ा सा इधर से इसको उपर की तरफ और इस टू लाइन तू ट्रैंगुलर स्मॉल लाइन वार स्ट्रेट आनी चाहिए यह करो आ रहा है ट्रैंपर थील हुना चाहिए एप ट्रैंपर लाइन बताया है ट्रैंपर को स्ट्रैंपर लाइन डिल्कॉण लाइन right and yes it's straight and this one and this one you can you can make two simple lines also no problem small lines here this is sure it is already अलड़ी जब मैंने ए बताया था उस ताम मैंने थोड़ा से आपको बताया भी था इसका इसमें सेमिसर्टिलर लेना पड़ेगा प्रेट लाइन अधियर नाइटी एंगल पर यवाप साइसे इस यहाद अपको याद ओगा जब A and I में उस्टे में ने का था इसमें गार्वेट लिए अई लेना पड़ेगा मैं अन दिफरें लेना पड़ेगा अन दिस A and this I right now we'll write is again we'll write semicircular and last one is new new is written like this very important now one line straight remember this should not ये जो एक लाइन है ये एक मैं दूसरे पर कलर से दिखाता हूं इस लाइन को एक क्रॉस नहीं होना चाहिए इसका ध्यान रखना पड़ाईगा again repeat एक लाइन then like this it's near line एक बार फिर बताएंगे straight line this is near now we'll write all these together first is चर चर then it is चर then it is चर then it is चर then it is चर ultimately it is इससे पहले क्या किया था हमने कर एक बार लिखेंगे फिर कर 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 ये पहले किया था मने फिर किया था चर्ट फिर कर अड फिर ना all right then चू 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 अन्याँ और हैट, लाहए स्वेब बावंत श्खिना स्वेब शंत निरामया प्रे बद्रानि पश्धन्तू मा कष्षित्तू भाग्ववे ओ शांति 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 शांति